प्रमना दर्थ संसिद्धी स्तदा भासादी परियर इती वक्षेत योर लक्ष्म सिद्धा गल्पन गिये से प्रकरन अपना दहरा प्रवारूप से चल रहा है जिसकी विशेवस्तु यह है कि जे नाचारे अन्यमत्य को यह कहते है कि अनुमान के अंगों में उदारन की अवशकता बिल्कुल भी नहीं है एक मात्र हेतु ही साद्य की सिद्धी करने के लिए समर्द है इसलिए साद्य और हेतु यही दो अंग है अथवा पक्ष और हेतु अथवा प्रतिग्या और हेतु यही दो अंग है उधारन की आवशक्त नहीं है और जब उसने बहुत ही आगरे रखा कि उधारन को भी अनुमान का अंग कहा जाना चाहिए मुक्ती समझ में आ रहा है विशेपुरजो मैं कह रहा हूँ क्या विशेच चला सुन रही हूँ थी पहर से आचारी देव ने क्या कहा अनुमान वाक्य की कितने आंग होने चाहिए ठीक है अथवा प्रतिग्डयोर है तू अथवा साध्योर है तू अन्य कोई आग नहीं होना चाहिए विशेपुरण का शंकार की इनुरनतरियो शंका चल रही है आधार तो उसका निराकरण वह प्रक्यात पक्स तो होना जरूरी है ग्यान कराता है विशेश रुप से और अभी प्रकरणिये है उधरन के आवशकता होनी चाहिए ऐसे शंक कार का कहना है आचरे देवने उसके सामने तीन विकल्प रखे थे वे कौन-कौन से विकल्प थे य अच्छा फ्रेश मोड रखो तुम तुम्हारा कल्यान होगा कहा तक आए तीन बाते आचरों ने उनको पूची थी कि उधरन क्या विशकता आखिर लगती है तो क्यो लगती है बोलिये तीन विकल्प कौन से कहे थे बोलो मुक्ति बराबर साथ देकी प्रफिचति के लिए आवशक पढ़ता है क्या शकंड वियापती के लिए आवशक पढ़ता है क्या उधरन और कि वियापती के स्मरण के लिए आवशक पढ़ता है इन तीनों में से किसके लिए आवशक पढ़ता है जिसमें से दो विकल्पों के हमने चर्चा की थी और कौन से सुतर तक आए थे 36 सुत्र तक हम आये थे 36 सुत्र था देखिए वेक्तिरुपम्च निदर्शनम सामन्ये नितुव्याप्ति तत्रापी तत्वी प्रतिपत्ता नवस्थानम स्यात द्रिश्टांतरा पेक्षनात यादारे आपको क्या चला था इसमें इसमें कहा था एक द्रिश्टांत को समझाने के लिए अन्ने द्रिश्टांत लेना पड़ेगा इसमें तो अनावस्था दोशा आजाएगा और क्यों आवश्यक के कहते है क्या है तुदिया क्योंकि द्रिश्टांत एक देश रूप होता है वेक्ति रूप होता है और साद्धी की सिद्धी व्यप्ति को देखकर होती है तरक से होती है वो एक में कैसे सिमित रहे सकते है भगवान क्या अभा कैसी कही है कोरोडो सूर्य समान अभी कोई ये कलप न करे कोरोडो सूर्य समान कहा है तो फिर वहाँ पर पब्लिक कैसे खड़ी रहती होगी, इतनी नज़्दी की में, तो फिर उसको और एक उधरन डेकर समझाना पड़ेगा, क्या समझाना पड़ेगा, वही हीट के आपिक्षा नहीं हमने उधरन दिया, वहामन अभा मंडल के आपिक्षा दिया, तो फिर ऐसा उसके लिए कुछ नय एक्जम्पल और देना पड़ेगा और उस एक्जम्पल में भी दूशन आएगा तो और एक्जम्पल देना पड़ेगा ऐसे बहुत आनावस्ता दोस्त गिर जाएगा इसलिए बोलिए इसलिए दुसरे विकल्प का खंडन यहां से हुआ था कि व्याप् को पूरी करो आचरे होंगे तो आचरे क्या कहेंगे फिर बोलिए आचरे क्या कहेंगे बोलो मनन तो आगे बात करो न पूरी तो तो चिन में बोलो तो बोला दित्या तो बोलो कोई भी बोलो हर्शिल बोलो उधरन के आवशकता नहीं है व्याप्तिके स्मरन के लिए भी तो व्याप्ति का स्मरंड बोलो एक मात्र हेतु से हो जाता है एक मात्र हेतु ही सब जग समर्थ है कह रहे है और जिसको सिद्ध कर रहे है वो साध्य को तांग बोली रहे है उसका अधरभूत पक्षत भी बोली रहे है बलकि पक्षत को और साध्य को एक अभिन्न देखकर ही उसको प्रतिग्य बोलते हैं तो कहने की बात यह है कि अकेला हेतु ही समर्थ है सब करने के लिए उसके लिए इन उधारनों के आवेशक्ता नहीं है देखे एक सूतर पढ़ते हैं जिसका अरथा अभी हमने देखा सूतर पढ़िए मुक्ती बेटा पढ़ो पढ़ो देखिए साइती सो सूतर है नापी व्याप्ती स्मर्णार्थ मिल रहा है सब को स्मर्णार्थ है कि स्मर्णार्थम है आपके इसमें थम बिंदी है न उपर चाहिए नापी व्याप्ती स्मर्णार्थम व्याप्ती के स्मर्ण के लिए भी न अपी उसका उसकी आवशक्ता नहीं है किसकी अनुभृत्ती कौन से प्रकरण चल रहे है उधारण के आवशक्ता नहीं है क्या बोल रहे है आपर हेतु के प्रयोग से ही उसकी स्मृति हो जाती है उदारण क्या वशक्त नहीं है यह को मैं आपको थोड़ा सा बताओ कैसे राम चंदर जी को राम चंदर जी लक्षमन की लास ढोरे छेचे महने के लिए अब यह ढोरे है अब उनको कैसे सचेत किया जाए तो सचेता इसे किया जाए तो कृतान तवकर का जीव आया था जटायू का भी जीव आया था और उन्होंने क्या किया था उन्होंने यह चाहा उन्होंने यह किया राम के सामने पाशान में बीज बोना चाहा और फिर राम का अच्छन का ऐसा लगा यह क्या कर रहे तो वो बोल बैटे रामचंदर जी ये क्या कर रहे है पाशन में कभी बोया जा सकता है क्या फिर थोड़े ही अंतराल पर फिर वो क्या कर रहे थे और एक चीज रेती में से तेल निकालने का प्रयास कर रहे थे तो रामचंदर जी फिर बोल पड़े कि रेती में से कभी तेल न वकितना गहरत ग्लडिर में रखिय आपड़ुशन पर मुंका धीमक्तिन कुर्णोन। एक मतर हेतु से भी हो सकता था कैसे हो सकता था जहाजाज चेतना है वहाँ जीव है जहाज जीव है वहाँ चेतना है जानन देखने और और जहाजाज चेतना है वहाँ पर मन वचनकाई की प्रोर्ति पाई जाती है और इनके मन को पूरी करू जल्दी ब्रहां मुभा एके उधारन के मादेम से रामचंद्री जिको ग्यान हुआ है अईसा नहीं है उधारन के मादेम दुब पहले ही तु की तरफ बड़े है और ही ही तु सही उनको विद्धिका समरण हो गया है ठीक है तो चार्ट पूरा किया है वह अभी प्रकरन थोड़ा चेंज होगा और ये लगबग पास सुत्रों का एक नया प्रकरन और चलेगा। देखो क्या कहते हैं अड़ती सो सुत्र देखिए। तत्परम अभी दियमानम। अच्छे सुत्र है बहुत ध्यान दो तो पास सुत्रों की एक विशेवस्तु से तैर होगा। परमकार्तिया पर केवल है केवल अभी दियमानम कहा जाने पर पर तत्प मतलब किसकी चर्चा आएगी। उदारन की चर्चे चल रही है। इस तारतिया हुआ यदि केवल उदारन बताया जाए। समझ रहे इस शब्दकारत है। यदि केवल उदारन बताया जाए तो अपत्ति पढ़ती है फिर। क्या पत्ति पढ़ती है साध्य धर्मीनी साध्य धर्मी में साध्य धर्मी में मतलब साध्य विशिष्ट धर्मी में साध्य से युक्त धर्मी में क्या होता है फिर। साध्य साधने संदेहयती धर्मी में साध्य और साधन में संदेह उत्पन्व हो जाता है क्या बोला इस सुत्र का शब्दार तो बोलो संदेह मतलब दो अपत्या आती है आचर देव कहते है क्या पत्ति आती है एक तो साध्धे विशिष्ट धर्मी में साध्धे का संदे हो जाता है ए भाईया तुम यहाँ पर बेठा करो मेरे पास में मैं अच्छा नहीं लगता कि तुमको तुम आजा न मैं तुम्हें थोड़ा कुछ पूछूँगा क्या दिक्कत हो रही है बोल रही है इसमें दर्मी में साध्धन का संदे हो जाएगा बात एक और दर्मी में साधन का संदे हो जाएगा बात दो कब जब केवन उधारन की अपन बात करेंगे तो क्या कहना चाते है याचर ये कहना चाते है फिर उधारन के पीछे पीछे फिर उपने और निगमन भी कहना पड़ता है ना फिर तो ना रहेगा बास ना बजेगी बासुरी यदि उधारन ना कहते तो उपने और निगमन भी नहीं कहना पड़ता और यदि कोई ये कहे कि उपने और निगमन मत कहो फिर मातर उधारण को नो उसमें ये आपत्य आती है कहे रहे यदि मातर उधारण के प्रयोग करते हैं तो फिर संदे उपन्न होता है साध्य का धर्मी में और साधन का धर्मी में कितने जन फॉलो कर रहे थोड़ थोड़ा अब और खोलता हूँ और खोलता हूँ दो संधे बोले हैं उन्होंने कौन-कौन संधे कि साध्य विशिष्ट धर्मी में साध्य का संधे हो जाता है और इसका निराकरण के लिए उन्होंने निगमन को खड़ा किया और साध्य विशिष्ट धर्मी में साध्य का संधे हो जाता है उसके लिए उनको उपने कहना पड़ता है अभी अभी समझेंगे इसको मेरी बात को थोड़े थोड़े पकड़ रहे हैं पहले आपन ये देख्या अनुमान वाक के एक बनाए तो फिर आपन समझ पाएंगे प्रॉपरली देखो मतलब केवल का रत क्या क्या मुक्ती तो फिर केवल यदि उधारन का प्रयोग करते हैं मतलब क्या कहना चाहते है आचर देव फिर उपने और निगमन के बिना मातर उधारन का प्रयोग करेंगे तो फिर तकलिप खड़ी होगी फिर जादा ही संदेव हो जाएगा उसको मतलब उसका कन्फूजन बढ़ता जाएगा फिर जैसे मैंने ये कहा जैसे मैंने ये कहा कि सिद्ध भगवान मुक्तावस्ता को प्राप्त हुए है सब कैसे वो कुमार के चकर के समन तो अभी संदेख खड़ा हो गया आपको किसमें संदेख खड़ा हुआ कि भगवान सिद्धावस्ता जीव सिद्धावस्ता को प्राप्त हुआ आपको इसको कैसे टैकल करना चाहिए था इस अन्मान वाक्य को कैसे टैकल करना चाहिए था कैसे प्रूव करना था अरे हेतु देकर प्रूव करना था बस क्या हेतु देकर जो जो हलका पनाएगा करमा और रहना हटेगा तो जी मुक्त तो हो गई और दो शावरोने और हानी बस एक है आतीशायने खेतु देखर तुमको टैकल करना था तुमने क्या किया आगे चक्रवत या अंबू लेपांबू वत और अविद्ध चक्र को लाल वत ऐसे आपने दो उधरन दिये अभी संदे खड़ा हो गया उसको क्या संदे खड़ा हुआ यह जो चक्र का उधरन दे हो मतलब तो उसको यह बताना पड़ेगा जैसे वो चक्र पूर्व संसकार से दंडा हटाने पर भी घूमता है ना वैसे ही पूर्व में संसकार पड़ा था ना मुझे मेरा कल्यान करना उस संसकार के बल पर बराबर आज भी मोक्स में है वो उपर से नीचे नहीं आते हैं तो ऐसा जो उधरन स्पष्टी करन करना पड़ा वट इस देट कॉल्ड उपना है वेरी नाइस तो केरे फिर उसको उपना भी बोलना पड़ेगा तो पिर केवल उधरन से काम नहीं चलेगा फिर क्योंकि जैसे अविद्ध कुलाल चक्रवत बोल दि नाच्छा अच्छा तो उधरन आपको उसको उनको खोलना पड़ा मतलब आपको उपने का सहरा लेना पड़ेगा और फिर उधरन अईसा होता है जैसे यह उधरन में ऐसा हुआ ठीक उसी प्रकार वहाँ पर भी सिद्धों में पूर्वसंस्कर वत पूर्वसंस्कर से ऐसा पाया जाता है ये क्या हुआ ये निगमन हुआ निगमन में क्या होता है पर जो सिद्ध करना था तो प्रूव क्या कि कोई सिद्ध हो सकता है तो फिर जो साद्ध है उसको भी elaborate करना पड़े गए elaborate को क्या कहते है आप लोग खोलना कहेंगे कि उसको चलेगा क्या तो उपने तो एक उधरन कोई फिर से खोलना पड़ा धर्मी में साध्य किसने खोला निगमन निगमन ने और धर्मी में साधन को किसने खोला उपने ने दोको यह परवत अगनी वाला है इसी लिए यह परवत अगनी वाला है ये क्या है इसी लिए यह परवत अगनी वाला है ये निगमन ये धर्मी में साध्य को दिखाता है क्या क्या बोला साध्य अगनी है साधन धूम है तो ये जा इसी लिए इस परवत में अगनी है ये साध् इस्टे धर्मी में किसको दिखाया? साथ दे को दिखाया. तो यह कहना पड़ेगा फिर आपको. ने तो फिर संडे उत्पन्न होएगा. अकेला उधरन कहेंगे तो. एक. और फिर क्या कहना पड़ेगा? हेतु मातर क्या दिया था? धूम होने से. और उपने अभी क्या देना पड़ेगा? जिस प्रकार परवत पे धूम है? यह उपने हो गया. आप सब समझ रहे हैं? बस. उपने मतलब उसी को खोल दिया. किसको खोल दिया? वो साधन को खोल दिया. कि जैसे इस परवत पर धूम है बस. और इस परवत पर अगनी है. इसी लिए इस परवत पर अगनी है. यह तो निगमन. और इस परवत पर धूम है. यह हो गया. उपने. तो यह दोनों कहना पड़ेगा फिर कहरे. यह दिव उधारन लेते हो तो. और नहीं तो फिर सीदह इतना ही बोलो. जहाज़ा अगनी है वहावा धुआ है. जहाज़ा धुआ है वहावा अगनी है. जहाज़ा अगनी नहीं वहादुआ नहीं. तो अगनी को देखकर धुए का ग्यान हुआ. बस अभी जैसे आप रस्वी घर बोलें. तो तकलिफ क्या खड़ी होगी? उसको फिर ये समझाने पड़ेगा जिस प्रकार रसोई घर में दुआ देखना जाता है तब अगनी वहाँ पर पाई जाती है ठीक उसी प्रकार यहाँ पर भी दुआ होता है तो दुए की भी बात यहाँ करनी पड़ेगी और अगनी की भी बात फिर करनी पड़ेगी यह क्यावल उधारन लिया इसलिए करना पड़ा कितने जन बात को समझ रहे है बस यह थीम है इसकी देखो अब आगे बढ़ो यह 38 सूत्र पढ़ना है हमको यह सूत्र देखे 38 सूत्र पढ़ना है तत्परम अभी दियमानम क्या रथ क्या इस शब्द का समय बोलना तत्परम अभी दियमानम तत्परम अभी दियमानम इतने शब्द का रथ बोलो रज़त बढ़ना है कि परवना कुछ मतर मातर मतर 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 करी जाने पर हाँ हाँ बराबर बराबर वो मातर उधरन कहे जाने पर पर मतलब क्या कहना चाहते आचर डीपक? पिर बिना उपने और निगमन के मातर यही कोई उधरन का प्रयोक़ करता है तो आचरे को तो यह सिद्धर करना उधरन का आख्यातर नहीं है पिर इन बच्चों को लेके जा और फिर बच्चों के पिछे उनकी माव को भी लेके जाना पड़ेगा ना पिर कोई किसने कहा पिकनिक जा रही ते कोई साब हमारे बच्छे को भी लेकर जाओ अरे तुमारा बच्छा मिनिट मिनिट में दूद मांगेगए पाने मांगेगए शू लगी बोलेगए कौन देखेगा तो तुम भी चलो फिर तुम भी चलो यह तो कहने के पदवती है लेकिन मूल चीज क्या कहने थी बच्चों को नहीं लेके जाए कोई अब समझ रहे तो फिर उसकी भी आवस्चत पड़ेगी उधरन सबको समझ में आता है फिर इनकी सेवा में और लगना पड़ेगे तो उधरन देंगे तो उपने और निगमन भी कहना पड़ेगा तो उधरन कोई अंग नहीं है और अन्य-अन्य उधरन तो समझाने पड़ेगे दुसरी बात लेकिन मूल फिर स्पष्ट करना पड़ेगा उपने और निगमन के द्वारा अभी आगे का सुत्र देखे नहीं इसको साध्य धर्मिनी साध्य साध्यने संदेहयती इसका क्या अर्थ क्या साध्य धर्मिनी साध्य साध्यने संदेहयती क्या अर्थ किया तो इसका नो जिन्वानी अब कुछ लेके बैठा करो ना चोकी लेके बैठा करो थोड़ा सा क्या कहा उसका अर्थ क्या क्या अर्पित है नहीं है स्कूल में कैसा है आच्छा है अबिलिटी का बच्चा है क्या नहीं है बोलो क्या अर्थ किया इसका साद्दे धर्मीनी साद्दे सादने संदेहे दी साद्दे धर्मीने साद्दे और सादन का संदेह उत्पन्न होता है कब यदि उपने और निगमन की मिना मातर उधारन डालते है तो इसलिए उधारन अंग नहीं हो सकता फिर समझाना पड़ेगा खूब इसको आगे बढ़ते हैं इसलिए क्या करो आचर देव कहते हैं इसलिए बोलो एक मातर ही है तुसे काम चलता है यह तो बात है है इसलिए उधारन को हटा दो इसलिए है तुसे काम चलता है इसलिए आगे और बोलो इसलिए इसलिए अनुमान वाक्य के बोलिए धोह आँग है बस आगे take पनौने लाख्यण का क्या है उन्तली सो सुतर चलेगा मनन बहुत सरल है देखो कुटह कुटो अन्यतो उपने निगमने कुटह इसंदी विच्चत कुटह कुटह अन्यता उपने निगमने क्या रहते इसका कुटो अन्यता तो उपने और निगमन का प्रयोग क्यो किया जाता का प्रयोग यह आपको लगना है आपको लगना है इसका क्या क्या बोला मैंने अन्यता फिर उपने और निगमन का प्रयोग क्यो किया जाता यह इतना से सूत्र है यह प्रशनार्थक सूत्र है इस कार्थ क्या है अन्य था तो उपने और निगमन का प्रयोग क्यों किया जाता यह ऐसे क्यों बोल रहे हुए बराबर यह उधारेंड से बात संदेह वाली हो गई कह रहे है और नहीं होती संदेह वाली तो उपने और निगमन क्या हो इसे तहीं नहीं पड़ती यह किस के साथ चर्चे चल रही है समये किस के साथ चर्चे चल रही है बोलिये जल्दी बोलो अन्यमतियों के साब इतना बोलना क्यों अभी मैंने कहा तेक प्रकरण ट्विस्ट होगा दस बारा सुत्रों के बाद जिसमें यह बता जाएगा ठीक है पास सुत्र में पाचवांग भी चलेंगे लेकिन पाचवांग वो अपने अपने मतवालों के लिए चलते अन्यमतियों के साथ जब चर्चा चलती है तो वहापर उधारनों की कोई प्रतिष्ठा नहीं है समझ में आता है उधारन नहीं बोलना वहापर क्यों नहीं बोलना उधारन क्यों उधारन को तो समझता नहीं है पिर उपने और निगमन क्या वशक्त पड़ेगी तो पढ़ने दोना तो पढ़ने दोना आरे सब विद्वान बैटे हैं तो हेतु देते हैं तो सब समझ जाते हैं इजी हेतु देते हैं तो सब समझ जाते हैं तो इसको काई के लिए लंबन है इतना विद्वनों की सभा में नई टाइम है किसी को ना आवेशक्ता है किसी को ये सूत्र एक हुआ 49 सूत्र हुआ क्या रत किया मुक्तिष का कुतह मतलब कुतह कुतह क्यो अन्यता क्यो आवेशक्ता पड़ती यह अपने लगा दिया वो इसे शाब्दिकार्त क्या बने गा अन्यता क्यो उपने और निगमन का प्रयोग करना पड़ता अवशकता पड़ती संदेव हो रहे तभी तो करना पड़ा उधारन संदेव खड़ा करता है और तकलिप खड़ा करता है हटा दो उधारन को समस्य खड़ी करता है आगे बुड़ा कौनसा सुत्र चलेगा चालीसो सुत्र पड़ते है चालीसो फोटियस नच ते तत अंगे नच ते अंगे इसका कोई अर्थ पताएगा नच ते तत अंगे नहीं है वे अंग तत का अर्थ क्या करेंगे आपर बेरी नाइस नहीं नहीं तत का अर्थ ये करना पड़ेगा अनुमान वाक्य के वे अंगे नहीं है ते का अर्थ क्या करेंगे उपने और निगमन इसमें दो यांग है उपने और निगमन कोई यांग नहीं है दो यांग है आपर नचते तद यांगे और चमतलब और और वे भी यांग नहीं है वे दोनों भी यांग नहीं है अनुमान के वे भी दो यांग नहीं है साध्य धर्मीनी हे तु साध्ययो वचनात एव असंशयात बहुत अच्छी बात कही हुए उनने क्या हेतू से ही साध्य की सिद्धी होती है और उसमें कुछ भी संशय नहीं रहता ठीक है देखिए उपने और निगमन अनुमान क्यांग नहीं है क्योंकि हेतू और साध्य के बोलने से ही संशय नहीं रहता किसको संशय रहता है जहाँ परागनी होते हैं वहाँ पर दुआ है हमने कहा पर साभी कहा संशय के बाद फिर रसोईगर तुमने जोड़ा और एक आपति खड़ी कर दोगे पकड़ लेगा हो उसमें पकड़ लेगा हो तो पकड़ जाने जैसे कुछ नहीं बोलो चैथ कि आज भी बीदवन ऐसी बोलते है कि एक हिति मैं स्तुत्र के आज भी बीद्वन ये बोलते है कि कर्णन्योग औहरी विशे नहीं उठाना सभा में ऐसी गुड़ वशे है उसको नहीं उठाना क्यों ने उठाना फिर के रहें फिर आपने से कोई गल्ती होगी तो पकड़ा जाएगा मुझे हमेशा एक बात कहते हैं तो कोई विशे उठावी मत जिसमें दुसरा कोई अपना गला पकड़े एक दम साजी चारचा को रहें मैं आत्मा हूँ और मैं पर दर्वेशे बिनू ब देखिए इसको विजी गिशु कता कहते हैं विजी गिशु मैंने आपको बहला था देखो एक वीतराग कता होते हैं कि विजी गिशु कता होती है वीतराग कता में पाच अंग स्विकार किये गए है और जितना प्रकरन चल रहा है ये विजी गिशु कता का चल रहा है इन कत विजी गिशु कथाओं में पाच अंगर नहीं होकर दो यांगों होते हैं। होता है तो उनमें ये अंग नहीं दिये जाते हैं। अस्तू साद्दे वा अस्तू ऐसा करना पड़ेगा। अस्तू साद्दे तत उपयोगात। समर्थनम वा वरम क्या रते इसका। वरम मतलब क्या होता है वरम वरम स्रेष्ट समर्थनम वा वरम स्रेष्ट है और इसलिए समर्थ है। कौन समर्थ है? हे तू हूँ। हे तू रूपम। काई के लिए समर्थ है? अनुमान अवयो। हे तू ही समर्थ है। हे तू ही स्रेष्ट है। इसलिए वही अनुमान कांग है। और साध्य की सिद्ध करने साध्य तो है ही। अनुमान कांग है। और हे तू रूपम अनुमान अवयो। वा अस्तू साध्य तद उपयोगात। साध्य की सिद्ध करने के लिए उसी को उपयोग हता है। उसी से काम निकल जाते हैं और उस स्रेष्ट और समर्थ कारण है साध्य की सिद्धी करने के लिए अपन सुगोज त्रार थोड़ देखते हैं देखें समर्था नहीं हेत्व का वास्तविक सुरूप है क्या बोल रही है क्या मतलब है इसका समर्त नहीं हेतु का वास्तविक स्वरुप है मतलब क्या हाँ मतलब भी हेतु ये नियामक मतलब भी इसमें कोई चिंता नहीं करना हेतु आपने प्रयोक किया है तो बस वो समर्त है वो सिद्धई करेगा साथद्यों को समर्टन ही हेद्धू का वास्तविक स्वरूप है हेद्धू उसी को कहते है जो समर्टो हो सिद्ध करने के लिए आगे अतह वही अनुमान का अवयो माना जाए क्योंकि साध्द की सिद्धी में उसी का उप्यूग होता है बस वही अकेले समर्टे दूसरी के उधरनों की क्या हो सकता है देखो सीता निर्दोष है ये सिद्ध करना है सामने वाला क्या बोल रहे है बोलो समय सीता निर्दोष है ये सिद्ध करना है सामने वाला क्या बोल रहे है बोलो अब तो क्या के समस्से हो सकते सीता के निर्दोस्ता पर प्रस्मे चिन्न खड़ा है क्वोंट भरा है क्या दिक्वत हो सकते कोई सामने आने वाला क्या कह सकते बोलो यह कह सकते है सीता सुदोश है जैसे ओ दोबन कि क्या है बात दोबन की देखो आब वो एकदम प्रकरन को छोड़कर वो उधरन की तरफ ले जाएगा आपको क्या बात है दोहबन की? साब यह है पूरे फोटोग्राप्स यह दोहबन उसके यह रहकर आई वो यह कुशिल सेवन करने वाली है बस देरफ़र और प्रूव क्या करने बटा है सीता सदोश है इसा बोल रहे हो और पूरे उधरन और पूरे प्रूव सदोबन के दे रहे तो यह तकलिप इसमें खड़ी होगी मूल विशे से चुका कर वो अन्य विशे की तरफ ले जाएगा विशे अंतर करेगा जिसको बहुत अच्छे से मैं कहूँ जैने तरिय मानते है सीता का अपहरन करने के लिए रावन आया था उसने सुरन म्रग का भेश बनाया था अब जानते हैं सब सुरन म्रग का और सोने का म्रग ऐसा दिखा वो राम को ऐसा लगा यह सिता के लिए में लेकर उपकड़के बस उसके पीछे चला गए बस डायवल्ट किया रावन ने उसको फिर वो दोड़ता गए राम उसके पीछे-पीछे तो वो उधारन को यह ऐसा खड़ा करके और डायवल्ट होगा विशे और दोबन में बहले आप सिद्ध करके दिखाओ उसका कुशिलत तो है लेकिन उससे इसका कैसे होगा तुम तो यह सिद्ध करो हेतु के रूप में क्या हेतु देना पड़ेगा अभी तो सदोस्तों थी नहीं तो फिर यह कहने पड़ेगा नहीं साब वो निर्दोस्ती तो वो क्या हेतु दे सकता है हेतु मतलब हेत्वा भास क्या दे सकता है साब वो छे महने उनके आ रहे जहाजा रावन था वहावा हमने इसको देखा जहाजा इसको देखा वहावा रावन को देखा तो उसको कहेंगे देख तु जिसको है तु किया रहे है वो हैत्माभास है क्योंकि जहाँ जहाँ यह हो वहाँ वह हो ऐसे तु नहीं हो सकता क्यों नहीं हो सकता क्योंकि बाप बेटी भी तो एक गह में रहते है दूसरी बात फिर वीडियो कैमेरा लाओ दिखाओ करें देखो साथ जहापर रावन है वही पर सीता है तो कितें देखो तो करें सीता की शकल देखो जब जब रावन जाता है सीता की शकल देखो वो बोले उसके आखों में भी नहीं देख रही है और नीचे देख रही है आसुर डुलका रही है और ओर थोड़ सी क्या मेरा लगा है और सुनने की ख्शमता हो तो देखो सुनो क्या बोल रही तो वो यही कह रही है मैंने तो सपन में एकराम कोई चाहा है बस हो गया प्रूव, क्या प्रूव कर दिया यह हित्वा बहाँ से तुमारा और तुम दोबन की तो बात ही मत करो सीता की सदोस्ता निर्दोस्ता की बात करने हो तो इसी सम्मन में बात करो तुम समझ में आता है फिर वो धरन में फिर जिस प्रकार क्यों दोबन का क्या हुआ था सब जिस प्रकार तुम्हें नहीं पता पिर दोबन बाख कर गए थी पिर एक तो उसमें भी खिच जाएगा और और पिर दोबन से इसका क्या लेना देना ऐसा आगे का सुतर चलेगा एक तली से सुतर में हमने क्या देखा एई अरपित एक तली से सुतर में क्या देखा जल्दी बोलो इक्तली से सुत्र में हमने क्या देखा आप भी बोल सकते हैं बराबर उसमें कहा समर्थ ये हेतु का सुरूप है समर्थ पना ये हेतु के सुरूप में मिला है इसलिए साध्य की सिद्धी करने के लिए बोलो हेतु एक अकेले इनाफ है और तो उल्जन खड़ी होती है आगे सुत्र चलते है अभी थोड़ा मैंने कहा था प्रकरन थोड़ा चेंज होगा आपने कितने सुत्र देखें आपने 38, 49, 40, 41 ये चार सुत्र की विशेवस्तू थोड़ी सी एक प्रकर से साइतिस्वा भी सुत्र देखना आज आपने साइतिस्वा तो ये एक साइतिस्वे तक तो प्रकरन अलग था और 38 से लेकर 41 स्वे तक का प्रकरन किसकी सिद्धी करने के लिए था वो उधारन ये दि लेते है तो फिर उपने निगमन भी लेना पड़ेगा और हेतू अकेला समर्थ है समर्थ उसके रूप में ही समर्थ पना बैठा है ये सो उसको हेतू क्यों कहते बयाली स्वे सुत्र की तरफ आते है देखे क्या कहते यहां से प्रकरन थोड़ा फिर बद हम देखो क्या केते हैं बहुत अच्ची चीज देखो एक बहुत अच्ची चीज बात आही है इसमें शास्त्रे एव असव क्या शास्त्रे एव असव क्या यारत थे इसका शास्त्र एव असव शास्त्र एव असव शास्त्र में ही इनका प्रवेश है यह अपन डाल रहे है प्रवेश है यह स्विकार किया गया है अवे सकता है शास्त्र मतलब शास्त्र मतलब क्या लेंगे अपने अपने मत के शास्त्र और अपने ही शिष्षा कर बैटे हो उसे में ही इनका प्रवेश है किनका प्रवेश है इन तीनों की चर्च जिनकी चर्च अभी कर रहे है उपनवर निगमन के अभी दो तिन सुत्रों में तो उन्हीं किया रही थी और पूरों सुत्र रिलेट कर रही तो उधरन इन तिनों अंगों के आवशक्ता शास्त्र में ही आती है शास्त्र में मतलब क्या लेना अपने अपने शास्त्र मतलब अपने सिस्ट्रों को ही समझाने में होता है चेला गुरु जब भी होंगे तभी यह अंग दिये जाएंगे यह कह रहे है आगे क्या कहरे देखो नहीं वादे वाद में अनुपयोगा यह वाद में इनका प्रयोग नहीं होता वे वहाँ पर अनुपयोगी सिद्ध होते है आ रहे है नहीं वही प्रकरण जो आपन चर्चा करते आये है क्या कहते हैं फिर कहा पर प्रयोग होता है वो बाल वित्पत्ति अर्थ वित्पत्ति अर्थ ग्यान कराने के लिए वित्पत्ति पतला प्रति पत्ति प्रति पत्ति ग्यान अर्थ ज्यान करने के लिए उसको बाल मंद बुद्धी जिवों को और वो भी जैनेतर नहीं क्योंकि जैनेतर तो खंडन करने के लिए आया है इसलिए यह अपर किरें वाद में नहीं हाँ कोई जैनेतर यदी लगन बुद्धी से आया है समझने को तो कदचित उसको भी बाल में ले सकते है, ऐसे कोई बात नहीं है उसमें यहापर उपगम कारत क्या लेंगे? निगमन और उपने का मिलके उपगम कुछ होगा क्या? उपगम मतलब स्वीकारना तो यहापर क्या रधा होगा इसको? उपगम मतलब गम, गम-दातु ग््ञान के रथ इंचे है आईसा स्वीकारना तो अर्थ क्या होए ऐस सुत्र का? अधित्य शुत्र का रत बोलो अच्छे शे बोलो वधरन के तीन बोल रही है उनके लिए इन तीन आंगों के आवशक्त होती है उधारण, उपने और निगमन के आवशक्त पड़ती है आगे बोलो नास्ती में क्या बोल रहे है वाद भी बाद में इसका बिल्कुल भी उपयोग नहीं होता है क्यों है तु क्या दिया अनुपयोगा यूजलेस है वहापर भाई बहस के सामने बीन बन बजाने जैसा है ऐसे एक्स्टर चर्चा करना ये कह रहे है कहा पर आए 42 में आ गए 42 सूतर में अब 43 सूतर है उसको भी देख लेते सामने शब्दार्थ है देखे 43 में आप आईए द्रिष्टान तो द्वेधा अनुए वितिरेक बहदात प्रकरन फिर बदला ये 42 सूतर एक प्रकर से उपसंगार था आप ये समझ सकते है 38 से लेकर 42 से तक एक सेट था प्रॉपर ये पास सूतरों था 38, 49, 40, 41, 42 अभी द्रिष्टान के भेध बतर है, थोड़ा प्रकरन बदलेगा अभी हाइलाइट किया जाएगा अभी द्रिष्टान को और आगे शायद हाइलाइट किया जाएगा हाँ, उपने निगमन को तो अभी उनका सुरूप चलेगा, ये प्रकरन होगा 43 सूतर से लेकर 43 सूतर से लेकर 47 तक बराबर तो ये छे सूतरों का 6 सूतरों का एक सेट चलेगा, उपकल ही आपन प्रारम करेंगे 6 सूतरों का एक सेट चलेगा, उस सेट को आपन कलेंगे यहापर किस की चर्च आएगी? ग्रिष्टान तो उपने और निगमन की चर्च आएगी इसको खोल के बताएंगे वो धरन वगरे देंगे अपने तो वैसे लिया है उपने और निगमन का रत क्या लिया अपने उपने मतलब बोलो ठीक है आपका कहना उसको कहना साध्ध धर्मी में साध्धन को खोल के बताना साध्धन मतलबी है तो ठीक है यह लेकिन यहाँ पर ऐसी परिभाशा आप बताएंगे कल और निगमन में क्या बताएंगे साध्ध धर्मी में साध्ध विशिष्ट धर्मी में बोलो साध्ध धर्गा होना उसको खोल कर दिखाए, इसको निगमन कहते है बेटा समझ रही हो मुक्ती, बारी पढ़ रहे ठीक है, देखेंगे कर दो